Pankaj ji, मैंने सुना इतने ज़्यादा इमोशनल हैं कि आपकी शादी हुई, विदाई वाइफ की हो रही थी, आप रो रहे थे।
हाँ, मुझे लग रहा था मेरी वजह से ही विदाई हो रही है, तो एक अपराधी मैं भी हूँ। मुझे विदाई बुरा, बहुत बुरा लगता है। मैं सिर्फ अपनी पत्नी नहीं, गांव में भी कोई लड़की विदा होती है ना, तो जो माँ बाप से दूर होने का मैं इमोशनल हो जाता हूँ। अब देखिए ना, बिगनिंग में अपना ही वीडियो देख के इमोशनल हो गया, ऐसा कुछ नहीं था, मेरे किए हुए काम है। जिस तरीके से आप सबों ने अप्रिशिएट किया, रिसीव किया, आते वक्त जो जोश और जो प्रेम दिया, उस प्रेम ने मुझे मेरा दिल भर दिया था। तो ये आरोप सही है और ये अच्छा है, ये ये आरोप सब पे लगे इमोशनल होने का।
गुंजन सक्सेना की फिल्म में जानवी जब एक्टिंग करती थी उसको आप बिल्कुल बेटी की तरह मानने लगे थे, उसके टेक्स्ट देखकर भी आप रोते थे,
उससे बॉन्डिंग मेरी बहुत अच्छी हो गई थी, आज भी है। वो मेरे घर आती थी और बहुत सिंसियर और हार्ड वर्किंग है। तो क्योंकि बाप बेटी मेरी भी एक बेटी है सर, तो मैं बेटियों से वैसे ही थोड़ा ज़्यादा जुड़ा हुआ हूँ। मैं रहता हूँ, मेरे घर में चार पांच महिलाएं हैं, मेरी पत्नी, बेटी और लोग, तो भावुक हो जाता हूँ लड़कियों को देख के, चाहता हूँ उनके जीवन में ज़्यादा बेहतरी हो, तरक्की हो।
इसलिए इंटीमेट सीन नहीं करते हैं आप।
नहीं, इंटीमेट सीन इंटेंट की बात अगेन कि इंटेंट, इंटीमेट सीन तो हम सेक्स एडुकेशन के ऊपर पूरी फिल्म कर लिए हैं, तो इंटेंट क्या है, सनसनी फैलाना या स्टोरी टेलिंग की कहानी उसके बिना पूरी नहीं हो सकती है, उस उस कितनी उपयोगिता है कहानी में।
आपने बहुत सारे नेताओं के रोल किए हैं फिल्मों में, लेकिन अटल जी देश के हीरो थे, तो हीरो का हीरो बनना, इसके लिए काफ़ी तैयारी करनी पड़ी होगी।
हाँ जी बिल्कुल। पहले तो डरना पड़ा, काफ़ी डरना पड़ा।
आप कभी मिले ज़िंदगी में atal bihari vajpayee से?
मैं मिला हूँ अटल जी से, बड़ी रोचक कहानी है, आप सब भी सुने, सुना ही देता हूँ। दो आज छब्बीस सत्ताईस साल पहले की बात है, पटना के गांधी मैदान में मेरे ख्याल से 95 96 में <clears throat> तो एक रैली थी और मेरे प्रिय नेता थे, प्रिय वक्ता थे, तो उस रैली में मैं चला गया आ, कि मैं जाऊंगा सुनने। तो मेरी साइकिल थी, पटना में ले गए उसको, और वो मैदान के किनारे ऐसे नहीं, रोले की लोहे की रेलिंग में सीकड़ से वो चेन में ताला लॉक करके और चाबी जेब में रख के उस असंख्य लाखों की भीड़ में घुस गया। और मुझे ना अटल जी को करीब से देखना था, तो मैं स्ट्रगल करते करते मेरी आखिरी स्ट्रगल थक गया 300-400 मीटर दूर। उसके बाद पब्लिक इतनी भीड़ थी कि मैं जा ही नहीं पाया। तो मैं उस 95 या 6 की उस पॉलिटिकल रैली में 400 मीटर दूर से मंच पे अटल जी को देख रहा था।
और सिनेमा में वाइड एंगल बोलते हैं, वाइड फ्रेम, कि जहाँ सब कुछ दिखे। तो एक पूरा स्टेज दिख रहा था मुझे, मंच, और मंच पे अटल जी भाषण दे रहे थे, आ चुके थे, और पीछे शत्रुघ्न सिन्हा जी खड़े थे। तो मैं वाइड एंगल में देखते रहा और उससे आगे मैं जा नहीं पाया था भीड़ की वजह से। जब जब इस फिल्म की शूटिंग होती थी, रवि जी, रवि जाधव जो मेरे डायरेक्टर हैं, वो सेट पे मुझे अटल जी ही बोलते थे। तो डीओपी जो है, सिनेमेटोग्राफर जो हमारे फिल्म के लॉरेंस, तो लॉरेंस को बोलते थे रवि जाधव कि अरे अटल जी का एक, एक क्लोज लगाओ, अटल जी का एक्सट्रीम क्लोज लगाओ। तो वो जब बोलते थे अटल जी का एक्सट्रीम क्लोज लगाओ, तो मेरे दिमाग में वो वाइड दिखता था। जब मैं दूर से देखा था। तो इस तात्पर्य यही है कि जीवन में जो एक्सट्रीम वाइड है ना, आप अपने पथ पे चलते रहिए, वो एक्सट्रीम क्लोज भी हो सकता है।
जब aap ki adalat में atal bihari vajpayee आए थे तो मैंने उनसे कहा था कि आपके नाम में कॉन्ट्राडिक्शन है, तो उन्होंने जवाब दिया था कि हमारे माता-पिता ने हमारा नाम सही रखा था, मैं अटल भी हूँ और बिहारी भी हूँ। तो आपकी फिल्म में उनका ये रूप नजर आएगा?
आ, प्रयास तो किया है हम सब ने। आ, ये रूप तो वैसे भी नजर आ जाएगा कि अटल जी का किरदार कर रहा हूँ, अभिनेता है वो एक बिहारी है।
अटल जी स्वभाव से ज़रूरत पड़ती थी तो नरम होते थे और जब ज़रूरत पड़ती थी तो गर्म हो जाते थे, और पाकिस्तान के प्रति वो नरम भी रहे गर्म भी रहे। तो ये नरमी गर्मी दिखाई है आपने?
हाँ, बिल्कुल दिखाई है। लाहौर बस यात्रा भी है, वो नरमी भी है, वो उनके विचार भी हैं कि एक मैत्रीपूर्ण संबंध बने, और जहाँ सख्त निर्णय लेने पड़े थे वो भी हैं, बिल्कुल दिखाई है। तभी तो व्यक्तित्व को आप समझ पाएंगे जब नरमी भी हो, उनका सारा पहलू हो। तो हमने प्रयास तो किया है।
तो जब अटल जी पर फिल्म बना रहे थे तो atal bihari vajpayee के बारे में भी पढ़ा?
जी, बहुत पढ़ा, लेकिन मुझे अफसोस है कि शूटिंग के पहले मैं आपसे नहीं मिला। एक पहलू और आ जाती।
अटल जी भी बहुत इमोशनल इंसान थे।
जी।
अब मुझे मालूम नहीं आपकी फिल्म में ये निकल के आएगा या नहीं।
आएगा, आएगा, आएगा। हम मतलब हम हमारा यही प्रयास है, हमारी प्रयास है कि बटेश्वर के उस बच्चे की कहानी जो कालांतर में आदरणीय atal bihari vajpayee कैसे बने कही जाए और उनके मानवीय, उनके व्यक्तित्व के सारे पहलू आ जाएं।
उनकी ओरेटरी, उनकी राजनीति।
ओरेटरी तो सर, ओरेटरी के लिए तो मैं क्षमा प्रार्थी हूँ कि कुछ भी करके अटल जी के ओरेटरी से वो प्रभाव पैदा करना मुश्किल है, तो मैंने इमिटेट कम किया, इमिटेशन और मिमिक्री नहीं की है फिल्म में। मैंने अटल जी के थॉट को पकड़ने की और समझने और समझाने की कोशिश की है कि मनोदशा उनकी इस स्पीच के समय क्या रही होगी। सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेंगी बिगड़ेंगी, पर ये देश रहना चाहिए, इस देश का लोकतंत्र अमर रहना चाहिए। तो उसमें हाथ बायां गया या दायां गया इंपॉर्टेंट नहीं है, थॉट क्या था वो इम्पोर्टेंट है। विचार और मनोदशा, फ्रेम ऑफ माइंड जिसको बोलते हैं, मेंटल स्टेट, तो उसको मैंने प्रयास किया है पकड़ने का।
तो अटल जी का किरदार निभाते निभाते, उनके बारे में पढ़ते पढ़ते, सोचते सोचते आप में भी कुछ बदलाव आया?
जी बहुत, मतलब इस अटल जी के व्यक्तित्व ने मुझे शांत किया है, मुझे भीतर से डेमोक्रेटिक किया है कि अगर आप मेरी आलोचना भी करोगे तो मैं आपसे नाराज़ नहीं होऊंगा, ठीक है, आपका पर्सपेक्टिव है, आपका सोचने का नज़रिया है, और असहमति की भी सहमति होनी चाहिए कि तुम मुझसे डिसएग्री हो, इस बात से मैं एग्री हूँ। तो ये अटल जी के किरदार ने मेरे व्यक्तित्व में बदलाव किया है।
अटल जी ने एक बार मुझसे कहा था कि आप जितने बड़े होते जाएं, बर्दाश्त करने की ताकत उतनी बढ़ाते जाएं,
बढ़ाते जाएं। आहा, आपने वो बात बताई थी ना कि बोलना नहीं, चुप रहना सीख लो।
हाँ, मैंने उनसे कहा था कि अटल जी मुझे आपसे बोलने की कला सीखनी है, भाषण देने की।
हाँ।
तो उन्होंने कहा था कि हमसे बोलने की कला मत सीखिए, अगर कुछ सीखना है तो ये सीखिए कि चुप कहाँ रहना है।
हाँ, कितनी बड़ी बात है। आज मजबूरी है aap ki adalat में हूँ, नहीं तो मैं भी सोचा था चुप रहूं।
<laughs> इस फिल्म में भी क्या अटल जी की कविताएं हैं, सुनने को मिलेंगी लोगों को
हाँ जी जी, इस फिल्म में काफ़ी कविताएं हैं। कई जगह दृश्य में, सीन में आ, हम संवाद न बोल के उनकी दो लाइन कविता का इस्तेमाल कर लेते हैं, किए हैं कि आ, वो बहुत हैं, कई जगहों पे हैं मेरी आवाज़ में, लेकिन उसमें मूल रूप से अटल जी की आवाज़ में भी कविता सुनाई देगी फिल्म के अंदर।
आपकी आवाज़ में?
जो जितना ऊंचा उतना ही एकाकी होता है, हर भार को स्वयं ही ढोता है, चेहरे पर मुस्काने चिपका मन ही मन रोता है। ज़रूरी ये है कि ऊंचाई के साथ विस्तार भी हो, ऊंचाई के साथ विस्तार भी हो, जिससे मनुष्य ठूंठ सा खड़ा ना रहे, औरों से घुले मिले, किसी को साथ चले, किसी के संग चले, भीड़ में खो जाना, यादों में डूब जाना, स्वयं को भूल जाना, अस्तित्व को अर्थ, जीवन को सुगंध देता है। धरती को बौनों की नहीं, ऊंचे कद के इंसानों की ज़रूरत है, इतने ऊंचे कि आसमान को छू लें। तो ये कविता है। इस कविता के अंत में वो लाइन आती है कि मेरे प्रभु मुझे इतनी ऊंचाई कभी मत देना, गैरों को गले न लगा सकूं, इतनी रुखाई कभी मत देना।
आपसे एक सवाल था कि आपने इतने भांति भांति प्रकार के किरदार प्ले करे हैं, तो जब आपने अटल जी का एक इतना बड़ा किरदार आपने पेश किया तो आपको क्या कठिनाई महसूस हुई इस चीज़ में?
यही कठिनाई चुनौती थी कि इमिटेशन कितना हो, नकल कितना हो, क्या मैं न्याय कर पाऊँगा, जीवन इतना बड़ा है, क्या रखना, क्या रखेंगे, क्या छूट जाएगा, क्या स्क्रिप्ट होगी, क्योंकि मुझे जब फिल्म अप्रोच हुई थी तो स्क्रिप्ट नहीं थी, तो बहुत सारे। और सबसे बड़ी कठिनाई प्रोस्थेटिक और मेकअप। दो घंटे मुझे प्रोस्थेटिक होता था मेरे चेहरे पे, और लखनऊ के 45-46 डिग्री टेम्परेचर में प्रोस्थेटिक का रूल है कि एसी फ्लोर पे 22 डिग्री तक आप आराम से पाँच घंटे कर सकते हैं, छः घंटे। हमको रियल लोकेशन पे गर्मी में 45 डिग्री में, तो बहुत चुनौतीपूर्ण और मुश्किल काम है फिल्म मेकिंग।
विनोद भानुशाली यहाँ पर है, फिल्म के प्रोड्यूसर। विनोद जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आपने atal bihari vajpayee के इस मुश्किल रोल के लिए pankaj tripathi को ही क्यों चुना?
तो जब फिल्म बनाने का हम लोगों ने सोचा कि अटल जी पे फिल्म बननी चाहिए, हमें कोई दिखा ही नहीं, मतलब सिर्फ एक ही चेहरा दिखा। और यही बात मैंने पंकज जी को बोली भी कि अगर आपने अगर मना कर दिया तो ये फिल्म नहीं बनेगी, मतलब हम नहीं बना पाएंगे। एंड I think हमारी जो चॉइस है या हमने जब साथ मिलकर ये पिक्चर बनाई तो ये रिजल्ट आया है। बाकी अभी 19 जनवरी को लोग बताएंगे कि हमारा चॉइस राइट था या नहीं।
मैंने विनोद जी मैंने विनोद जी अटल जी को बहुत करीब से देखा है, उनके हाव भाव देखे हैं, उनको बोलते हुए सुना है, aap ki adalat में बिठाकर उनसे सवाल पूछे हैं। तो मेरी राय शायद कुछ अलग हो सकती है कि आपने जिसको अटल जी का चरित्र किरदार निभाने के लिए चुना वो बिल्कुल सही चॉइस थी।
Thank you so much.
तो दर्शकों को इंतजार रहेगा atal bihari vajpayee पर आप कैसा अभिनय करते हैं, कैसा किरदार निभाते हैं, और अटल जी की ज़िंदगी को देखने के मुझे लगता है कि लोग इंतज़ार करेंगे बड़ी बेताबी से इस फिल्म का।